हेलो फ्रेंड्स, मैं सहायक प्राध्यापक Santosh Napte, मेरे microbiology बाय Santosh Napte इस यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक INTERNSHIP के बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ पे देने वाला हूँ। तो आप सभी को रिक्वेस्ट है कि अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आगे से फ्यूचर में जो भी मैं अलग-अलग वीडियो यहाँ पे अपलोड करूँगा उसके बारे में आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और आज का ये जो वीडियो यहाँ पे मैं बनाने वाला हूँ ये कुछ INTERNSHIP के बारे में है, जो कि food safety and standard authority of India यहाँ पे ये INTERNSHIP 2023 में होने वाली है। तो इस INTERNSHIP के लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कौन से सब्जेक्ट के स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, INTERNSHIP में अगर आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाता है तो आपको कितनी STIPEND यहाँ पे मिलने वाली है, आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है एंड कितने ड्यूरेशन के लिए ये INTERNSHIP यहाँ पे है। तो इस सब की इंफॉर्मेशन आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। एंड दूसरी बात यह है कि ये पूरा वीडियो आप आपके जो भी फ्रेंड्स हैं जिनको INTERNSHIP की रिक्वायरमेंट है तो उन सभी को आप इस यूट्यूब चैनल को, इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उसके भी कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाए। INTERNSHIP under scheme 2021 food standard and safety, food safety and standard authority of India के INTERNSHIP scheme 2020 के अंडर ये जो INTERNSHIP शुरू होने वाली है ये जनवरी 2023 से शुरू होने वाली है। तो आप सभी को रिक्वेस्ट है कि ये पूरा वीडियो आप देखिए ताकि पूरी जानकारी, पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन, ये जो INTERNSHIP यहाँ पे होने वाली है इसके अलग-अलग पॉइंट्स पे हम फोकस करने वाले हैं, जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब अगर आपको INTERNSHIP के लिए अप्लाई करना है तो आपके पास कौन सा क्वालिफिकेशन होना चाहिए। उसके बाद हम देखेंगे इस INTERNSHIP का टेन्योर, मतलब कितने ड्यूरेशन के लिए ये INTERNSHIP वहाँ पे ऑफर की जाएगी। उसके बाद हम देखेंगे place of INTERNSHIP and area available for INTERNSHIP, मतलब किस जगह पे ये INTERNSHIP आप कर सकते हो एंड किस पर्टिकुलर टॉपिक के अंडर, किस एरिया के अंडर आप ये INTERNSHIP यहाँ पे कर सकते हो, ये भी यहाँ पे हम देखने वाले हैं। उसके बाद हम देखेंगे working space and application process, मतलब किस तरह से आप इस INTERNSHIP के लिए अप्लाई कर सकते हो और उसकी क्या प्रोसेस है, ये भी यहाँ पे हम देखेंगे। एंड फाइनली हम देखने वाले हैं असाइनमेंट, उसके बाद इस INTERNSHIP के लिए आपको कितना STIPEND मिलता है, मिल जाएगा। एंड फाइनली हम इंफॉर्मेशन देखेंगे सर्टिफिकेट के बारे में। तो फ्रेंड्स, वन बाय वन यहाँ पे हम देखने वाले हैं। So be tune for this video and don't forget to subscribe this YouTube channel. तो फ्रेंड्स, पहले हम देखेंगे इस INTERNSHIP के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। अगर आप फुल टाइम डिग्री मतलब ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट या हायर डिग्री कोई भी आप परस्यू कर रहे होंगे या फिर कहीं पे आपकी एडमिशन है तो आप इस INTERNSHIP के लिए अप्लाई कर सकते हो। चाहे वो डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या फिर हायर एजुकेशन डिग्री आप इंडिया से कर रहे हो या फिर आ-, आप अब्रॉड से कर रहे हो, but you will be eligible to apply for this INTERNSHIP. ये जो INTERNSHIP है ये अलग-अलग सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन करने वाले स्टूडेंट्स के लिए इली-, मतलब अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे कि अगर आप कुछ किस सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हो या फिर आप बीई कर रहे हो या फिर बीटेक कर रहे हो, कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, कोई भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशन से, सो इस INTERNSHIP के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि अलग-अलग सब्जेक्ट अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे केमिस्ट्री है, बायोकेमिस्ट्री है, फूड टेक्नोलॉजी है, फूड साइंस है, उसके बाद, अ, टेक्नोलॉजी, अ, फूड एंड न्यूट्रिशन और एडिबल ऑयल, उसके बाद microbiology, dairy technology, agricultural, then horticultural sciences, industrial microbiology, toxicology और public health sciences, life sciences, biotechnology और फ्रूट एंड वेजिटेबल टेक्नोलॉजी और food safety and quality assurance. अगर इसमें से कोई भी सब्जेक्ट में आप यहाँ पे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो तो आप इस पर्टिकुलर INTERNSHIP के लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद अगर कोई आप दूसरे सब्जेक्ट में भी, जैसे कि business administration and management, for example policy regulation and related fields, यहाँ पे भी अगर आप ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो तो भी आप इस पर्टिकुलर INTERNSHIP के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन आपके जो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट ये जो है, ये आप FSSAI H हेडक्वार्टर से यहाँ पे आपने मतलब अपीयर होनी चाहिए, तो ये एक कंडीशन है। उसके बाद post graduate diploma degree in journalism, mass communication, then public relations, इसमें भी अगर आप कुछ कोर्सेज कर रहे हो तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। Then B BTech लेकिन अगर आप बी बीटेक कर रहे हो तो अगर आप third and fourth year student हो but not for first and second year, मतलब बी बीटेक अगर आप कर रहे हो तो थर्ड ईयर में या फोर्थ ईयर में अगर आप हो तो आप इस INTERNSHIP के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर में हो तो आपके लिए ये INTERNSHIP नहीं है। उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा या फिर diploma in public policy, public relations, and that this is only for FSSAI students here. And उसके बाद जो एलिजिबिलिटी uh, क्राइटेरिया है वो है बैचलर और मास्टर्स ऑफ लॉ। अगर आप bachelor and masters of law भी कर रहे हैं and that is only for FSSAI students, तो भी आप यहाँ पे uh, इस, इस INTERNSHIP के लिए अप्लाई uh, कर सकते हो। तो इस तरह से ये अलग-अलग कोर्सेस है। अगर आप ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ रहे हो तो आप इस INTERNSHIP के लिए। उसके बाद हम देखेंगे ये INTERNSHIP का ड्यूरेशन क्या है, टेन्योर क्या है। तो फ्रेंड्स, ये INTERNSHIP मिनिमम टू मंथ्स के लिए अवेलेबल है, but this two months can be extended up to six month. मतलब मिनिमम का दो महीने के लिए ये INTERNSHIP आपके लिए अवेलेबल है, लेकिन आप छह महीने तक ये INTERNSHIP आप वहां पे एक्सटेंड कर सकते हो, but less than two months will be offered. Okay, तो ये टेन्योर के बारे में है। उसके बाद है प्लेस ऑफ द INTERNSHIP, मतलब आप कहाँ पे INTERNSHIP कर सकते हो एंड कौन से एरिया में INTERNSHIP अवेलेबल है। जैसे कि एक सेंटर है, एक रीजन है FSSAI का, FSSAI हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली। यहाँ पे जो डोमेन अवेलेबल है, जो एरिया अवेलेबल है INTERNSHIP के लिए, वो है science and standards regulation, then codex, regulatory compliance, food safety management system, human resource, finance and accounts, then imports, trade and IC, quality assurance, then legal, information technology, social and behavioural change and training. तो ये अलग-अलग डोमेन्स है जो कि न्यू दिल्ली में अवेलेबल है FSSAI के हेडक्वार्टर में। तो यहाँ पे अगर आपका नंबर लग जाता है तो आपको इस पर्टिकुलर डोमेन में, एरिया में INTERNSHIP वहां पे करनी होगी। उसके बाद जो अलग-अलग रीजनल ऑफिसेस है, जैसे कि आ, आ, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, तो वहां पे जो INTERNSHIP अवेलेबल है, जो एरिया अवेलेबल है, वो है food imports clearance and licensing. उसके बाद नेशनल फूड लेबोरेटरी है गाजियाबाद एंड कोलकाता में, और वहां पे जो एरिया अवेलेबल है वो है फूड सैंपलिंग एंड टेस्टिंग। उसके बाद एनएफएल एक्सटेंशन Raxaul and FSSAI NER Guwahati, वहाँ पे जो एरिया अवेलेबल है वो है फ़ूड सैंपलिंग एंड टेस्टिंग। तो इस तरह से ये अलग अलग कुछ रीजन है, एरियाज है एंड सेंटर्स है FSSAI के, जहाँ पे ये अलग अलग डोमेन में एरिया में INTERNSHIP अवेलेबल है। उसके बाद हम देखेंगे वर्किंग स्पेस। वर्किंग स्पेस अगर हम देखेंगे फ्रेंड्स तो आपको खुद का लैपटॉप होना चाहिए। FSSAI की तरफ से आपको यहाँ पे इंटरनेट फैसिलिटीज मिल जाएगी, वर्किंग स्पेस मिल जाएगा एंड कुछ अदर फैसिलिटीज नेसेसिटीज वहाँ पे FSSAI की तरफ से प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन कोई भी बोर्डिंग या आ, इनकी तरफ से नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, ये आपको खुद को वहाँ पे मैनेज करना है। उसके बाद हम देखेंगे एप्लीकेशन प्रोसेस, मतलब किस तरह से अगर आपको अप्लाई करना है इस INTERNSHIP के लिए तो किस तरह से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इस INTERNSHIP के लिए अप्लाई करना है, पहले तो आपको ये चेक करना है कि अगर आप इस INTERNSHIP के लिए एलिजिबल है या नहीं है। एंड अगर आप एलिजिबल है तो एक प्रोसेस आपको यहाँ पे फॉलो करनी है, मतलब यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। एंड उसके बाद जो डिटेल इंफॉर्मेशन यहाँ पे जो शॉर्ट या ब्रीफली मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि इस INTERNSHIP के लिए अप्लाई करने की जो डेट है ये फिफ्थ दिसंबर 2022, मतलब जो कि ऑलरेडी कल से शुरू हो चुकी है। तो ऑनलाइन अप्लाई आपको करना है यहाँ पे। उसके बाद जो लास्ट डेट है for submission of this online application ये है ट्वेल्थ दिसंबर 2022, मतलब 12 दिसंबर तक आपको आ, आप अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन। उसके बाद जो है announcement of short listed candidate, मतलब INTERNSHIP के लिए अप्लाई करने के बाद 12 दिसंबर तक ये डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने की। और उसके बाद जो भी कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्टलिस्ट हो जाएँगे उनकी लिस्ट यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड दिसंबर 2022 को डिस्प्ले हो जाएगी वेबसाइट पे, FSSAI के वेबसाइट पे। तो वो आपको वहाँ पे चेक करना है कि आपका नाम शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट की लिस्ट में आया है या नहीं है। एंड उसके बाद जो है डेट ऑफ ज्वाइनिंग, अगर आपका नाम शॉर्टलिस्टेड लिस्ट, लिस्ट में है, कैंडिडेट में है, तो आपको ज्वाइनिंग करना है सेकंड जनवरी 2023 से। तो इस तरह से ये एक प्रोसेस है एप्लीकेशन प्रोसेस। एंड उसके बाद की जो प्रोसेस होती है ऑनलाइन एप्लीकेशन, उसके बाद short listing of candidates and उसके बाद joining of the candidate, joining to the training year और टू द INTERNSHIP। फ्रेंड्स, अगर आपका नाम शॉर्ट लिस्ट हो जाता है INTERNSHIP के लिए तो उसके बाद भी आपको कुछ नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स आपके साथ लेना है, जैसे कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपके इंस्टीट्यूट से आपको लेना है। उसके बाद कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको लेना है from the authority of your institute, जिसमें ये भी प्रूफ होना चाहिए कि आप कौन से क्लास में पढ़ रहे हो, कौन से कोर्सेज में आप पढ़ रहे हो, क्योंकि वो qualification that you have to mention as in your application form here. And उसके बाद uh, अगर आप ये नहीं कर सकते हो, मतलब अगर आपके पास कुछ नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं है या फिर कुछ कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है, तो they will not allow to join that internship here. So you have to keep in mind, you have to keep all these things with you when you are going for joining. उसके बाद हम देखेंगे असाइनमेंट्स के बारे में। मतलब जब आप कोई इस पर्टिकुलर INTERNSHIP के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हो और उसमें आपको ये प्रेफरेंस देना पड़ता है कि आपको किस पर्टिकुलर डोमेन में, किस पर्टिकुलर एरिया में आपने यहाँ पे अप्लाई किया है एंड किस पर्टिकुलर डोमेन के लिए, एरिया के लिए आपका नाम यहाँ पे शॉर्टलिस्ट हुआ है। तो इसके अकॉर्डिंगली आपको फिर यहाँ पे एक तो हेडक्वार्टर या फिर कोई रीजनल सेंटर या फिर कोई लैब वहाँ पे आपको असाइन की जाएगी जहाँ पे आपको आपकी INTERNSHIP कंप्लीट करनी है। उसके बाद जो पार्ट है फ्रेंड्स इस INTERNSHIP का, वो है STIPEND। मतलब कितना पेमेंट या जिसे हम STIPEND कहेंगे वो आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ten thousand rupees per month ये STIPEND आपको वहाँ पे मिल जाएगा। एंड दिस STIPEND ये जो दिया जाएगा, ये आपका जो भी वर्क यहाँ पे, जो परफॉर्मेंस आपका यहाँ पे, रिपोर्टिंग जो है, आपका अटेंडेंस जो है, इसके अकॉर्डिंगली ये STIPEND आपको वहाँ पे दिया जाएगा। उसके बाद है सर्टिफिकेट। ओबियसली फ्रेंड्स अगर आप ये INTERNSHIP अच्छी तरह से कंप्लीट करते हो, जो भी सबमिशन है, जो भी रिव्यू है, अगर ये पूरा आप यहाँ पे सबमिट करते हो तो बाद में आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट दिया जाएगा। लेकिन अगर आप पूरा जो INTERNSHIP का जो ड्यूरेशन है ये सिंसियरली जो भी आपकी असाइनमेंट्स है, जो भी आपके वर्क है यहाँ पे, वो अच्छी तरह से आप सबमिट करते हो, रिपोर्ट करते हो, तो आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट उस इंस्टीट्यूट की तरफ से दिया जाएगा। तो इस तरह से ये अलग-अलग पॉइंट्स हमने यहाँ पे देखे हैं। तो friends, maybe I will try to make another video by और how to fill this form और how to apply for this INTERNSHIP. So friends, अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जो आने वाले वीडियोस है उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.